अपने उपर हुए एक रेप का बदला कोई विक्टिम के से लेख जब किसी की वर्जिनिटी है किसी की जान की दुश्मन बन जाए तब क्या होगा यह हमने आज की कहाने में पता चलने वाला है मुवी की कहानी शुरू होती है जेक और रोस से जो कि जंगल में एक कार के अंदर मेक आउट कर रहे थे हैं जेक रोस के साथ में इंटिमेट होना चाहता था लेकिन रोस शादी से पहले इंटिमेट नहीं होना चाहती थी लेकिन जेक के थोड़ा जोर देने पर रोस उसके कोशिश करती है लेकिन वो केलर ओरत रोस को भी जान से मा डलती है फिर अब हम एक दूसर कपल केली और जूटी को देखते हैं दोनों एक साल से रिलेशन्शिप में थे लेकिन दोनों अभी तक इंटिमेट नहीं हुए थे जिस वजह से जूटी केली से नाराज था और वो उस का केली का फायदा उठा है ब्रेंड एक कुलिस ऑफिसर भी था और अगले सुबह ब्रेंड को बहुत ही बुरी हालत में जेक और रोस के डेट बोड़े मिलती है उस खिलर ओरत ने रोस को कई सारे किलों से ठोक कर पेड़ पर लटका दिया था दूसी तरफ केली कॉलेज जा के बाद में कॉलेज में ब्रेंड आता है वो प्रिंसिपल डेविट से मडर के बारे में बात करता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ब्रेंड और डेविड बश्पन के दोस्टत है ब्रेंड फ्री स्टूडेंट्स और जेक और रोस्टर क्लास टीचर से पुष्टाश क कर निकले जाता है लेकिन उनसे ब्रेंड को कुछ भी इंपोर्टेंट पाता नहीं चलता है फिर यहां पर रात को हम फिर से उसे किलर लेडी को देखते हैं अब वो किलर लेडी एना नाम की एक स्टुएंड के घर पर जाती है और उसको अपनी बातों में फसा कर दोर को खुल आती है एना की दोर खोलते ही वो लेडी एना को जान से मा डालती है अब कुछ देर के बाद में पुलिस इन्वेस्टिकेशन करने के लाती है जहां पर ब्रेंड ये नोटिस करता है कि मडर के बार में किलर डेड बोडी पर वर्जिन लिख देता है मतलब कि वो सिर्फ परेंड के साथ में मीटिंग रखते है और उनको समझाते हैं कि killer सिर्फ वर्जिन student को ही target कर रहा है लेकिन बातरी बातों में student के parent के बीच में जगला हो जाता है और मीटिंग महीं पर रोपने पड़ती है मीटिंग के सभी बाते केली और टीमी चुपकर सुन रहे थे टीमी अपने बात की दोस्तों को ये बात इंफर्म करने के लिए केली का फोन लेकर दूसरी तरफ चला जाता है टीमी बहुत दिर तक वापस नहीं आया था और इसलिए केली खुट टीमी को ढूंड निकल जाती है केली को फिर एक दोर में वर्चन लिखावा दिखता है और केली जब उस दोर को खुलती है तो माँ पर उसे टीमी की डेट बोड मिलती है मतलब कि टीमी भी किलर लेडी का शिकार बन चुका था रास्ते में केली को अपने फादर ब्रेंड मिलते है जिनको केली किलर लेडी के बारे में बताती है लेकिन ब्रेंड जब उस जगह पर जाता है तो किलर लेडी वहां से भाग चुकी थी ब्रेंड फिर केली से उस किलर लेडी का स्केच बनवाता है उस killer lady का sketch देखकर brand ऐसा भीव कर रहा था जैसे कि वो उस killer lady को जानता हो और डेविट को वही sketch भिश देता है और उसे call करकर पूछता है कि क्या वो sketch वाली ओरत लिंडी है लेकिन डेविट के मताबिक लिंडी तो 25 साल पहले मर चुकी थी वो तब से उसको किसी ने भी नहीं द आती है और मारिया से केली को पता चलता है कि अपनी virginity lose करने के लिए सब भी student ने आज रात को एक party रखी है ताकि सब भी killer बच पाए फिर college में केली को Judy intimate होने का offer देती है लेकिन केली इस time उसको कोई जवाब नहीं देती है डेविट को भी रात को होने वाले virginity lose party के बार में पता चल जाता है और डेविट student को ऐसी party करने से मना भी करता है लेकिन कोई भी student उसकी बात पर ध्यान नहीं देता है इधर केली लिंडी के बारे में अपनी मा टिफिनी से पूछती है और टिफिनी पहले तो केली को कुछ नहीं बताना चाहती थी लेकिन केली के जित करने प पर यहाँ पढ़ केली के बाद में वे लिंटी को मरने के लिए चोड़ गए और आज तक किसी को भी यह पता नहीं है कि लिंडी कहाँ पर है मैं उन चार रेपिใज student में से दो इस टाउन के बाहर चले है और बाकी दो रेपिस्ट और कोई नहीं केली के फादर ब्रैंड उ प्रिंसिपर डेविड है इस तरह ब्रेंड को यकिन हो गया था कि ये सब लिंडी अपना बदला लेने के लिए कर रही थी तो इसलिए ब्रेंड लिंडी के घर पर जाता है लिंडी का घर टूटा फूटा हुआ था जैसे कि सालों से महाँ पर कोई भी नहीं रहता हूँ फिर घर के अंदर चेक करने पर भी ब्रेंड को कोई नहीं दिखता है तो इसलिए ब्रेंड वहाँ से चला जाता है लेकिन यहाँ पर हम देख पाते हैं कि घर में कोई था जो कि ब्रेंड के उपर नज़र रग हुए था अब कुछ देर के बाद में डेविड को ब्रेंड को कॉल पार्टी में जूडी एक लड़की के साथ में इंटिमेट होने वाला था लेकिन वो अब केली से प्यार करता था तो इसलिए जूडी केली से मिलने जाता है दूसी तरफ हम टीचर टॉम को देखते हैं जो कि एक बड़े से बॉक्स को बेस्मेंट पे ले जा रहा था केली बॉ जरू होता है जहां पर हम टॉम के बेस्मेंट में बहुत सरे हत्यार देखते हैं और यहां पर उसमें केली और ब्रैंड को बरांद कर रखा वा था मतलब के किलर और कोई नहीं बलके टॉम था और टॉम लिंडी का बेटा था जो कि अपनी मा के रेप का बदला ले रहा था टॉम केली को मानने वाला था लेकिन तबी टॉम के घर के डोर पर जुडी नौक करता है। जुडी केली के बारे में पता लगा कर महतक आ गया था। टॉम बहार जाता है ताकि बात को समभाल कर जुडी को वापस भेज दे। लेकिन केली ये ग्लास को नीचे गिरा कर जुडी को सिगनल दे देती है। वहापर आता है, टॉम को इसी भायनक हालत में देखकर सबी स्टूडेंट डर कर भागने लगते हैं। और उसी दौरान टॉम जूडी को माँ डालता है। टॉम केली को मानने आता है, लेकिन केली हिम्मत करके टॉम को विंडो से नीचे फेक देती है। इस्टूडेंट को लगता है कि टॉम मर गया है, लेकिन टॉम उठकर इस्टूडेंट के उपर हामला कर देता है। लेकिन सही समय पर एक ओफिसर टॉम को शूट करके माँ डालती है। अब अगले दिन पुलिस इन्वेस्टिकेशन करती है लेकिन केली और उसकी मा टिफिनी पुलिस को नहीं बताते हैं कि इन सभी मड़त का लिंक 25 साल पहले हुए लिंडी के रेप कैसे है और उनमें से एक रेपीस्ट ब्रेंड था पुलिस के पास भी कोई सबूत नहीं था तो इस कहानी में हमने देखा कि 25 साल पहले ब्रेंड डेविड और उनके दो दोस्तों ने मिलकर लिंडी का रेप किया था और उससे मरने के लिए जंगल में छोड़ जाता उसके बाद लिंडी को किसी ने भी नहीं देखा रेप के बाद में लिंडी को तलब तलब कर जीते और वो इनोसेंट स्टुएंट को भी मानने लगा था उसका में टारगेट वर्जिन स्टुएंट है जोगि ब्रेंड की बेटी केली भी वर्जिन थी लिंडी तो असल में रेप के सत्मे में कबकी मर चुकी थी लेकिन अपने फादर और बोईफ्रेंड की मौत से केली इतना अगले उडियो में